Hello everyone, welcome to our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS. नाम श्वेता। सो, अभी हम पढ़ने वाले हैं current affairs. TCS examinations के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेंगे। सो, आज अभी हम करने वाले हैं जून के current affairs. So part one कर रहे हैं। सो, अभी तक हमने जुलाई और अगस्त मंथ के current affairs हमने फिनिश कर लिया है। तो अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हो तो current affairs playlist आप एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। सो, वहाँ से आपको बहुत सारे वीडियोस भी मिल जाएंगे और भी। ओके, सो चलो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन कौन सा है। So Mary Kom settles with which medal at 2021 Asian Boxing Championship? So Mary Kom को कौन सा मेडल मिला है एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो दुबई में हुआ था? सो, इसमें जो है मैरी कॉम को सिल्वर मेडल मिला था। So, which Indian Coast Guard offshore patrol vessel has commissioned by NSA to the nation for safeguarding maritime interest? So, NSA का मतलब यहाँ पे क्या होता है? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर या अथॉरिटी होती है। सो, यहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? अजित डोभाल है, पता ही है ना आप लोगों को। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है अजित डोभाल। सो, इन्होंने जो है क्या किया है, एनएसए ने क्या किया है कि यहाँ पे इन्होंने नेशन को जो है डेडिकेट किया है इसको, सो, से मैरिटाइम इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए। सो, वो कौन सा यहाँ पे वेजल है? तो आंसर uh, सजाग आपका आंसर हो जाएगा। So the UAE government awarded whom with its golden visa? So golden visa जो है UAE ने गवर्नमेंट ने किसको दिया है? तो आंसर आपका संजय दत्त हो जाएगा। सो, यहाँ पे गोल्डन वीसा का मतलब क्या है? आप जाके वहाँ पे बहुत सालों साल तक यानी फाइव टू टेन इयर्स तक आप कंटिन्यूसली वहाँ पे रह सकते हो। Okay, so five to ten years तक यहाँ पे रह सकते हो। यहाँ पे जो है संजय दत्त को जो है इन्होंने अवार्ड किया है यानी दे दिया है ऐसे। ओके, कुछ एलिजिबिलिटी उन्होंने नहीं मांगा था। So which state government has launched Bal Save Yojana for children? So बच्चों के लिए यहाँ पे बाल सेव योजना जो है ये गवर्नमेंट का आ, किसके लिए जो है लॉन्च किया गया है, यानी कौन किसके द्वारा जो है लॉन्च किया गया है? तो आंसर आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा। सो, यहाँ पे क्या है ना कि जिन बच्चों ने कोविड की वजह से अपने पेरेंट्स को जो है खोया है तो उनके लिए जो है इसको लॉन्च किया गया है इस योजना को। अगर उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, Yogi Adityanath is right now chief minister. Okay, Yogi Adityanath है। एंड गवर्नर की बात करते हैं कौन है? Anandiben Patel. And Lok Sabha and Rajya Sabha की बात करेंगे तो लोकसभा में 80 सीट्स है, राज्यसभा में 31।
So who has been appointed to the head of the world's largest museum, Louvre? So Louvre Museum का हेड कौन है? सो, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं लोवेरी वर्ल्ड्स लार्जेस्ट म्यूजियम के बारे में। uh, तो यहाँ पे ना uh, किसको अपॉइंट किया गया है? लॉरेंस डेस्कार्ड्स को जो है अपॉइंट किया गया है। और ये म्यूजियम के बारे में आपको याद रखना इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे मोनाल मोनालिसा का पेंटिंग है, तो ये यही म्यूजियम है वो जहाँ पे इनका पेंटिंग रखा गया था। सो विच नेशन, सो यहाँ पे देखना ये जो है ना ये म्यूजियम पेरिस में है। So which nation has allowed couples to have three children ending its two child policy? So वो कौन सी कंट्री है जहाँ पे पहले ओनली दो बच्चों बच्चे करने वाला पॉलिसी रहता था, तो अभी इन्होंने जो है कपल्स को तीन बच्चों के लिए भी अलाउ किया है। तो आंसर आपका चाइना हो जाएगा। सो, चाइना ने सोचा है क्योंकि चाइना में जो मेजर पॉपुलेशन है ना वहाँ पे तो ओल्ड एज की है, तो यहाँ पे इन्होंने सोचा है कि यूथ की कमी हो रही है, तो इन्होंने इस पॉलिसी को, टू चाइल्ड पॉलिसी को हटा दिया है। पहले तो वन चाइल्ड पॉलिसी हुआ करता था। So WHO has given what teams to the COVID-19 variants first found in India. So India में जो पहला मिला था ना कोविड नाइन्टीन की वेरिएंट, सो उसको क्या नाम दिया गया है? खपा एंड डेल्टा जो है दिया गया था। सो डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं तो ये है World Health Organization. Seventh of April 1948 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुआ था। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनीविया में है। एंड डायरेक्टर जनरल की बात करते हैं तो who is the director general? Tedros Adhanom is the right now director general. So who has been award, awarded the FIH Pres, uh, President's Award for contribution towards development and promotion of hockey? So किसको जो है अवार्ड दिया गया है जिन्होंने डेवलपमेंट एंड कंट्रीब्यूट किया है हॉकी की प्रमोशन करने के लिए? तो आंसर आपका ए हो जाएगा, वी कार्तिकेय पांडियन आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे। सो एफ आई एच का full form Federation International de Hockey हो जाता है और इसकी हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? लॉसेन स्विट्जरलैंड में है। सो, ये जो है ना एक आई ए एस ऑफिसर है, तो ये जो है ना राइट now private secretary है ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी को।
So Pooja Rani has won the gold medal for India in which sports event? So कौन से स्पोर्ट्स इवेंट के लिए इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है? तो आंसर आपका बॉक्सिंग हो जाएगा। सो 75 केजी वुमेन्स मिडल कैटेगरी में इनको जो है दिया गया है गोल्ड अवार्ड किया गया है gold medal. So Asian boxing championship जो दुबई में हुआ था वहीं पे। So which state has included disaster and pandemic management in the school and college uh, curriculum? So वो कौन सी स्टेट है? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे ओडिशा आपका सही आंसर हो जाएगा। इन्होंने जो है स्कूल एंड कॉलेज के करिकुलम में यहाँ पे disaster management and pandemic management के बारे में यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है। सो, अगर हम चीफ मिनिस्टर ऑफ ओडिशा की बात करते हैं तो नवीन पटनायक जी है, गवर्नर कौन है? गणेशी लाल है। एंड लोकसभा एंड राज्यसभा की भी बात कर लेते हैं तो कितने सीट्स है लोकसभा में? 21, राज्यसभा में है 10। So who has been awarded with the WHO Director General Special Recognition Award? So किसको दिया गया है ये स्पेशल रिकॉग्नाइजेशन अवार्ड WHO के द्वारा? स्मृति ईरानी। सो, अभी अभी मैंने WHO के बारे में आपको बताया कि सेवेंथ ऑफ अप्रैल 1948 में इसकी एस्टैब्लिशमेंट हुआ है। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है? जिनीवा में। सो डायरेक्टर जनरल कौन है? टेड्रोस अधानोम है। So the men's T20 World Cup will include how many teams from 2024? So T20 World Cup, uh, men's में यहाँ पे कितने टीम्स रहेंगे 2024 से? तो आंसर आपका 20 हो जाएगा। So who has taken charge as the new chairman of the National Human Rights Commission? So National Human Rights Commission की establishment, okay, 12th of October 1993 में हुआ था। सो न्यू चेयरमैन कौन है यहाँ पे? तो यहाँ पे आपका अरुण कुमार मिश्रा सही आंसर हो जाएगा। So Isaac Herzog has been elected as a new president of which country? So कौन सी कंट्री के न्यू प्रेसिडेंट बने हैं? तो Israel. So what is the capital of Israel? Jerusalem is the capital. And currency की बात करते हैं तो shekel is the currency. So who has been appointed as a grievance officer for India by WhatsApp? So WhatsApp की ग्रीवियंस ऑफिसर कौन है? सो फारिश बिलाल आपका आंसर हो जाएगा। So who has been appointed as a commander in chief of Andaman Nicobar Army Command? So किसको कमांडर इन चीफ अपॉइंट किया गया है Andaman and Nicobar Army Command का? यहाँ भी आंसर अजय सिंह आपका सही आंसर है। तो who is the lieutenant governor of Andaman and Nicobar बात करते हैं तो देवेंद्र Kumar Joshi आपका सही आंसर हो जाएगा। कैपिटल क्या है? पोर्ट ब्लेयर है। Who among the following has assumed the charge as the Deputy Chief of Indian Naval Staff? So Indian Naval Staff की Deputy Chief कौन है? So Ravneet Singh answer हो जाएगा। So which company has announced a partnership with tech giant Google to offer a learning solution for schools? So कौन सी कंपनी है जिसने पार्टनरशिप किया है गूगल के साथ सो लर्निंग सॉल्यूशंस स्कूल्स में देने के लिए? तो वो हो जाएगा Byju's. Okay, so Bharti Airtel owned satellite communication company OneWeb confirmed the launch of how many new low earth orbit satellites? So OneWeb company जो है ना, ये कम्युनिकेशन से रिलेटेड कंपनी है। तो कितने सैटेलाइट्स लॉन्च करने वाले हैं? तो आंसर थर्टी सिक्स हो जाएगा। इसकी वन वेब की एस्टैब्लिशमेंट 2012 में ही हुआ था। So which bank has pledged to become carbon neutral by 2031 and 32? So 32 2032 year तक कार्बन न्यूट्रल होने वाली कौन सी बैंक है? तो आंसर है यहाँ पे आपका H D F C bank हो जाएगा। So housing development finance corporation bank, इसका एस्टैब्लिशमेंट आपका थर्टी ऑफ अगस्त 1994 में हुआ था। सो, अगर हम इसकी हेडक्वार्टर्स की बात करते हैं तो मुंबई में इसकी हेडक्वार्टर है। Okay, So which of the following states have uh, has retained the top rank in Niti Aayog Sustainable Development Goals India Index 2020 and 2021? So first place पे कौन है? तो आंसर आपका केरला हो जाएगा। So sustainable development goals, okay, so NITI Aayog की sustainable development India development goal India index में केरला ने टॉप किया है। तो who is the chief minister of Kerala? Pinarayi Vijayan है। गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान है। एंड लोकसभा एंड राज्यसभा की बात कर लेते हैं। लोकसभा में है ट्वेंटी, राज्यसभा में है नाइन। ओके, सो अगर आपको पता है क्या सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कितने गोल्स होते हैं, सेवनटीन गोल्स होते हैं, ये एक बार पढ़ के जाइए एग्जामिनेशन में। हमारे चैनल पे वीडियो आपको मिल जाएगा, एक बार सर्च कीजिए sustainable development seventeen goals. Okay, So the Union Cabinet has approved M O E, M O U between India and Argentina with which field? So India और अर्जेंटीना की एक फील्ड में एम ओ यू जो है अप्रूव हुआ है यूनियन कैबिनेट के द्वारा। सो, वो कौन से फील्ड में है? तो आंसर आपका option number C mineral resources हो गया। तो अर्जेंटीना की बात करते हैं, what is the capital? Buenos Aires is the capital. Currency की बात करते हैं तो peso is a currency.
So, what is the rank of Indian women hockey team in the latest International Hockey Federation World Ranking? So, India की वुमेन्स हॉकी टीम के रैंक क्या है? सो, आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? नाइन्थ रैंक है इंडियन वुमेन्स हॉकी टीम का। So, which country has developed a combined air defense system along the line of actual line? So, वो कौन सी कंट्री है जिसने air defence system along with line of line of actual control जो है डिज़ाइन किया है, डेवलप किया है, तो वो क्या कौन सी कंट्री हो जाएगा? China. So, which is the Indian Navy's hydrographic survey ship decommissioned after serving the nation for 40 years? So 40 years तक ये सर्व किया है नेशन को, तो इसको डिकम कमीशन किया गया है, तो वो कौन सी सर्वे शिप है इंडियन नेवी की? तो आंसर आपका संध्यायक हो जाएगा। Okay. So, which country was the host country for the 2021 World Environment Day? So, World Environment Environment Day हम जून फिफ्थ को मनाते हैं। सो, किसने होस्ट किया है? So Pakistan will be your right answer. अगर हम जून फिफ्थ एनवायरनमेंट डे मनाते हैं तो what is the theme? तो ecosystem restoration is a theme. So India ranked at which spot on the 17 Sustainable Development Goals report? So India की क्या रैंक थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में? So option number A 117 यहाँ पे इंडिया का रैंक था। So who has won the Azerbaijan Grand Prix 2021? So answer आपका क्या हो जाएगा? सेरियो पेरेज आंसर हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पे option number B and D में आप बी एंड सी में थोड़ा ध्यान रख लीजिए, इन्होंने भी थोड़े ब्रांड पिक्सल्स जो है जीता है, कंफ्यूजन नहीं लेना है। So which among the following has been named Assam sixth national park? Assam की सिक्स्थ नेशनल पार्क कौन सा बना है? सबसे पहले वो पांच कौन है देख लेते हैं एक बार। सो काजीरंगा, मानस, नामेरी, Dibru Saikhowa national park and Orang national park, ये पांच है। तो सिक्स्थ वाला कौन से बनना बनने वाला है? तो रायमोना सिक्स्थ नेशनल पार्क है असम की। असम की चीफ मिनिस्टर की बात कर लेते हैं, who is the chief minister? Himanta Biswa Sarma. Governor की बात करते हैं तो जगदीश मुखी है। लोकसभा एंड राज्यसभा की बात कर लेते हैं तो फोर्टीन एंड सेवन सीट्स है।
So who has been appointed as the World Bank Education Advisor? किसको अपॉइंट किया गया है educational advisor of World Bank? Ranjit Singh Disale आपका आंसर हो जाएगा। सो वर्ल्ड बैंक के बारे में कल भी हमने पढ़ा था, 1944 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो वॉशिंगटन डीसी में इसकी हेडक्वार्टर है। And who is the president of World Bank बात करते हैं तो डेविड मलपास है। So which nation plans to build an artificial island in its capital city? So उनकी कैपिटल सिटी में एक आर्टिफिशियल आइलैंड बिल्ड करने के लिए कौन सा नेशन जो है सोच रही है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा, Denmark. So what is the capital of Denmark? तो कोपेनहेगन कैपिटल है, क्रोन क्रोने आपका यहाँ पे करेंसी हो जाएगा। So CBSE has collaborated with which tech giant to introduce coding and data science as new subjects in the 2021 and 2022 academic session. So CBSE ने किसके साथ जो है कोलैब किया है ताकि वो अपनी सब्जेक्ट्स न्यू सब्जेक्ट्स लॉन्च कर पाए कोडिंग एंड डाटा साइंस अभी इस साल। तो आंसर आपका हो जाएगा option number C, Microsoft. Okay, so Microsoft की बात कर लेते हैं, फोर्थ ऑफ अप्रैल 1975 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुआ था। सीईओ कौन है? Satya Nadella is the present CEO of Microsoft. और अगर हम यहाँ पे सीबीएसई की बात करते हैं तो central board of secondary education यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म हो जाता है, जिसके एस्टैब्लिशमेंट थर्ड ऑफ नवंबर 1962 में हुआ था। So which state topped the Anemia Mukt Bharat Index 2020 and 2021? Anemia का मतलब जानते हो ना, खून की कमी होना होती है anaemia. Okay, so option number C Madhya Pradesh आपका सही आंसर हो जाएगा। Who is the chief minister? Bhagat Singh Koshyari is the chief minister. Governor की बात करते हैं तो मंगनभाई छगनभाई पटेल है। लोकसभा एंड राज्यसभा की बात करते हैं तो 29 एंड 11 सीट्स है। So Vishweshwara Ahuja has been reappointed as MD and CEO of which bank by RBI till June 2022? So कौन से बैंक बैंक के रीअपॉइंट किया गया है MD and CEO Vishweshwar Ahuja को? सो आरबीएल बैंक हो जाएगा जो रत्नाकर बैंक है। ओके, सो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो।
So Abdullah Shahid has become has been elected as president of the 76th United Nations General Assembly session. Okay, so he is the foreign minister of which nation? So Abdullah Shahid जो है इनको जो है इलेक्ट किया गया है president as the 76 United Nation General Assembly के प्रेसिडेंट इलेक्ट किया गया है इनको। तो ये कौन से कंट्री के प्राइम फॉरेन मिनिस्टर है? तो मालदीव्स आपका सही आंसर हो जाएगा। सो, मालदीव्स की बात करते हैं तो what is the capital? Male is the capital. Currency की बात करते हैं तो rufiyaa is the currency. So which country has been elected as a member of the United Nations Economic and Social Council 2022 and 24 from the Asia Pacific states? So कौन सी कंट्री को जो है इलेक्ट किया गया है member, okay, United Nations Economic and Social Council के लिए? सो एशियन पैसिफिक स्टेट्स में से, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर बी हमारा इंडिया हो जाएगा। So which union territory has decided to reserve jobs exclusive for locals? So यहाँ पे जो लोकल पीपल है उनके लिए जॉब्स जो है यहाँ पे रिजर्व करने वाली कौन सी यूनियन टेरिटरी है? तो आंसर आपका हो जाएगा लद्दाख हो जाएगा। So who is the lieutenant governor of Ladakh? यहाँ पे राधा कृष्ण माथुर है। और what is the capital? Leh uh, आपका कैपिटल हो जाएगा। So which state or union territory village has become India's first to achieve 100% vaccination for adults? So यहाँ पे स्टेट या यूनियन टेरिटरी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे option number B Jammu and Kashmir. City की बात करते हैं तो भुवनेश्वर, उड़ीसा की भुवनेश्वर फर्स्ट सिटी है जो 100% वैक्सीनेशन हुआ है वहाँ पे। सो, हम जम्मू एंड कश्मीर की बात करते हैं तो श्रीनगर इज द कैपिटल। अगर यहाँ पे देखते हैं कि who is the lieutenant governor, तो यहाँ पे Manoj Sinha is the lieutenant governor. So who has been named as the new chairman of Oil Regulatory Petroleum and Natural Gas Regulatory Board? तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? संजीव नंदन सहाय आंसर है। So the Indian Navy is set to receive the first batch of the three MH-60 Romeo helicopters from which country? So three यहाँ पे हेलीकॉप्टर्स जो है रिसीव करने वाली है, सो कौन सी कंट्री से? सो यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स से। So Washington DC will be the capital. So which university has topped the QS World Ranking University Ranking 2021? So ये थोड़ा ध्यान रखना, इस क्वेश्चन का कंफ्यूज नहीं होना है। सो, यहाँ पे ऑक्सफोर्ड करके मत आना, okay. Massachusetts Institute of Technology ने टॉप किया है।
So the 31st India Thailand coordinated patrol in June 2021 is being held in which place? So Corbett. So यहाँ पे देखना थर्टी फ़र्स्ट, हमने थोड़े दिन पहले कॉर्पेट का देखा था थर्टी सिक्स, वो तो इंडोनेशिया के साथ हुआ था। सो, मैंने आपको बताया था कि थर्टी फ़र्स्ट वाला इंडिया थाईलैंड ये जो है कॉर्पेट एक्सरसाइज ये थाईलैंड के साथ था। वो जो हमने थर्टी सिक्स पढ़ा था वो इंडोनेशिया के साथ था। ओके, अंडमान सी में हुआ था। इतनी सी चीजें आप याद रख लो। Which city will become India's first electric vehicle city? So कौन सी सिटी है वो? uh, केवादिया आंसर हो जाएगा, जो गुजरात में है। ओके, सो ये जो है जल्दी ही इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी बनने वाला है। अगर हम चीफ मिनिस्टर की बात करते हैं तो कौन है न्यूली अपॉइंटेड? गुरमीत सिंह है। एंड गवर्नर की बात करते हैं तो यहाँ पे कौन है गवर्नर? आचार्य देवव्रत है। एंड लोकसभा एंड राज्यसभा की बात कर लेते हैं तो लोकसभा में 26, राज्यसभा में 11 seats. So Indian Navy inducted यहाँ पे three indigenously built advance light helicopter A L H M K three in the fleet. The helicopters are built by which company? So यहाँ पे बस इतना समझ लो कि ये हेलीकॉप्टर्स जो है कौन सी कंट्री के द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए हैं इंडियन नेवी के लिए। सो, यहाँ पे आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option number B H A L हो जाएगा। So what is the full form of H A L? तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। ओके, सो ये एच ए एल का फुल फॉर्म है, इन्होंने जो है मैन्युफैक्चर किया है। Okay, so Dehing Patkai National Park which has been official designated as a national park of which state? So answer आपका क्या हो जाएगा? अगेन असम हो जाएगा। सो, अभी हमने सिक्स नेशनल पार्क्स पढ़ा तो ये सेवेंथ वाला हो जाएगा। सो, असम, ठीक है। सो, याद रखना इसको भी, Dehing Patkai National Park. So which company has become ICC's official partner till 2023? So 2023 तक आईसीसी के ऑफिशियल पार्टनर कौन बना है? तो यहाँ पे आपका भारत पे आंसर हो जाएगा। So who has been appointed as a grievance officer for India by Facebook? So Facebook का ग्रीवेंस ऑफिसर कौन है? तो यहाँ पे स्फूर्ति प्रिया हो जाएगा। पारेश भी, पारेश जो है व्हाट्सएप का है, स्फूर्ति प्रिया जो है फेसबुक का है। इतनी सी चीज़ें आप याद रख लेना। So, each country's advanced artificial sun fusion reactor just broken new world record. So artificial sun जो है यहाँ पे चाइना के द्वारा जो है बनाया गया है, जिन्होंने जिसने कितना यहाँ पे टेम्परेचर हो गया था 216 मिलियन डिग्री, इसका से भी ज़्यादा यहाँ पे 100 सेकेंड तक जो है ये जल पाया था। ओके, और इसने एक न्यू रिकॉर्ड बनाया है कि इतना गर्मी। Okay, so which Bollywood actor is launching a scholarship for free IAS exam coaching? So किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, कौन है वो बॉलीवुड एक्टर? तो सोनू सूद आपका आंसर हो जाएगा। So which female player from French Republic has recently won the women's single title in French Open tennis? So कौन है वो? यहाँ पे बारबोरा क्रेजिसिकोवा आंसर हो जाएगा, जिन्होंने वुमेन सिंगल टाइटल जीता है फ्रेंच ओपन में। ओके, सो इतने ही आज के क्वेश्चंस, थोड़ा जल्दी जल्दी करनी आया है हमने, कोई बात नहीं, आपके रिवीजन के लिए इजी हो जाएगा। सो सेशन अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना, आपके दोस्तों के साथ शेयर कर दो। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आपने हमारे चैनल को, so do subscribe to our channel and also click the bell icon beside that. And अच्छे से प्रिपरेशन करना, और बहुत भी और भी बहुत सारे वीडियोस आपके लिए लेके आने वाले हैं हम। Okay, stay tuned, bye bye everyone. मिलते हैं कल इसी टाइम पे इसी सेशन के साथ, जून की second part of current affairs के साथ। Bye bye everyone.